बात करेंगे कुछ ऐसे पांच अल्टो कोई जो हमने एक्युमिलेट करें हैं वर दी तेंगे पांच ऐसे क्रिप्टो जिनसे हमें उम्मीध है कि काफी अच्छे रिटर्स देंगे काफी एच्छी पोजिशन में वो लोग कार्इंट लिबैठे हैं according to the market gap simultaneously हाँ पर हम लोगों ने कल की डेट में बात करी थी regarding crypto market में bull season कब आएगा काफी लोगों का ये question बहुत time से pending है कि कब हम लोग वो bull season जो है वो crypto कांसी market पर देखेंगे जिसके बारे में हर कोई बात करता है if you are a first time investor in the crypto कांसी market I am sure आप लोग अभी तक nervous हो रहे होगे आप लोग अभी तक डर रहे होगे कि क्या history अपने आपको repeat करेंगी but once you zoom out थोड़ा आप लोग यहां पर charts पड़ेंगे तो आप लोगों को कहीं न कहीं है clear होगा कि history is repeating till now आगे जाके अगर history अपने आपको repeat करती है तो yes September October onwards हम लोग यहां पर expect कर सकते हैं that move जिसका हम लोग काफ़ी time से wait कर रहे हैं क्यों वो move आ सकता है और कौन-कौन से यहां पर narratives हैं जो market follow कर सकती है for that parabolic move उसके बारे में हमने detail में बात करें और yesterday's video अगर आपके वो नहीं दिखिए तो जाके जरूर दिखेंगा फिलाल यहां पर बात करेंगे कुछ और important issues की भी काफी issues जो है वो market में एक retail investor face करता है if you are a first time investor या आप एक seasoned investor चाहूं तो यहां पर कुछ ऐसी चीज़े हैं जो आपको पता होने क्या चीज़े market में चल रही है वो कौन से 5 gold coins है उनके बारे में भी discuss करने के लिए सबसे पहले चलते हैं coin market cap में तो यहां पर आप देख सकते हो हमने open कर दिया coin market cap currently जो global market है that is down 1.10% total market cap की बात करें that is 2.37 trillion dollars बात करें dominance की BTC का dominance is 53.9% ETH dominance is 17.5% Bitcoin in the last 24 hours is down 0.47% ETH is down 0.81% market में short term में हम volatility हमेशा expect करते हैं और वो चीज़ अगर आप neglect करके चलते हो तो कहीं न कहीं वो बहुत देंजरस हो सकता long time के लिए we are still bullish we still believe कि Bitcoin यहाँ पर हमारे targets तक जरूर पहुँचेगा keeping in mind जो जो narrative हम लोग यहाँ पर site करके चल रहे हैं अगर वो सारे के सारे play out होते तो well यहाँ पर हमारे targets जो हैं वो definitely hit होने चीज़ए but before going to the alt coin engine के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे एक news जो है वो अभी थोड़ी देर पहले निकल के सामने आई इंडिया एक्षेंज हैक्ट यहाँ पर बात हो रही है वजीर X की वजीर X में अगर आपके cryptos पड़े हैं I hope कि आपके cryptos आपके पास safely हो बट जैसे कि हमने हमेशा बात करी है आप लोग ने अपने crypto जो है वो safely अपने cold storage wallet पे रखने कोई भी exchange हो वहाँ पे आपके पास एक भी रुपया नहीं पढ़ाओना यह understand करना बहुत जादा सिंपल है थोड़ा बहुत investment आप लोगे cold storage wallet में भी कर सकते हो काफी ऐसे wallet हैं जो आप लोग purchase कर सकते हो link नीचे आपको description section में मिल जाएगा that is the best thing जो आप लोग कर सकते हो अपनी investment के साथ in the cryptocurrency market यहाँ पर according to your budget आपको जो भी suit करता है wallet वो लेके वहाँ पर अपने crypto's hold करके रखे बिकाज़ बुल सीजन इतना जादा दो नहीं है the worst thing which we want कि अब बुल सीजन जहां पर आ रहा है तिन अजदीक हमारे crypto's हमारे हाथ से चले गए और exactly वैसे ही कुछ चीज आज के टाइम में आपर showcase हुई I will go further and से यहां पर कोई भी एक्षेंज हो चाए international एक्षेंज हो चाए इंडियन एक्षेंज किसी भी एक्षेंज में अपने crypto's ना रखे यह हम आप से बार बार request करते आ रहे हैं but coming back to the crypto गांसी मार्केट जिस मार्केट जो है वह एक बुलिश मोमेंटम लेकर आगे चल रहे हैं फिर एंग्रीड इंडेक्स में आप हम लोग ग्रीड में बैठे बाट ऐसे कौन से यह चाह कर सकता है इस्पेशली जब से आर डेवल्यूए सिक्टर में आर पाउल का डॉट से भी हमें उमीद है काडानों से भी हमें उमीद है सुनाना क्या अक्चुली गूट तिल फाइवंदेड तो 750 डॉलर्स डाट इस वाट माय अजम्चन इधिरियम से हम लोग यहां आप एक्सपेक्ट करते हैं 3-4x return from the current price, Bitcoin से हम लोग expect करते हैं 2-3x return, crypto कांसी मार्केट में जब आप किसी investor से बात करते हो, तो वो simply यही बोलता है, अगर मैं crypto market में इंटर कर रहा हूं, I am not looking for 2-3x return, I am looking for 20x, 30x return, और वो returns के लिए आपने थोड़ा look cap जाना पड़ता है, थो Starting from those narrative जो हम लोग यहां पर देखते हुए आरे, सबसे पहले चलते हैं RWA, RWA में hands down there is one crypto जो हम लोगों ने off-lately purchase करना start करा, and yes, यह market में इतना ज़्यादा fall नहीं होता है, as soon as the market starts to tumble, currently down 2.09%, last one year के अगर हम यहां पर performance देखे हैं, तो 5x return यह already दे चुका है, इसका नाम है ondo finance ondo के बारे में आपने definitely सुनाओगा, blackrock जहां पर tokenization की बात करता है, वहां पर ondo नाम जो है, वो सब के सामने आगा है, most of the investors are holding this crypto, यहां पर हमें उमीद है ondo से की काफी अच्छे return हमें देगा, and yes, एक ऐसा crypto बनता है, जो we do not want to miss for the upcoming bull market, अगर हम यहां पर markets की भी भात करते है हैं तो काफी बड़े exchanges where ondo already listed है, the likes of Coinbase, the likes of Bybit, यहां पर हम बात करते हैं, gate.io की, mixi की, bit gate की, balance का नाम अभी भी यहां पर missing है, तो यहां पर अभी भी scope है for the growth, in the short term, long term के लिए obviously we are positive for RWA category, and RWA category में ondo अभी तक काफी अच्छा एक clear रहा है, यहां पर अगर हम लोग बात करे next crypto की, जो कि हमने हाल फिलाल में purchase करना start करा, यहां पर इसका नाम है pit network, pit network जो है वो काम करता है on oracles, noracles के ओपर कौन सा और crypto है, जो काम करता है, that is chain link, यहां पर जो competition है between pit and chain link मैं उतना जादा नहीं देखता, because chain link अलग एक league में चल रहा है, chain link definitely हमारे portfolio में already है, pit को हम लोग यह इसका price जो है, वो काफी plump it down करा, काफी unlock जो है, वो हमें pit network में देखने को मिले है, build on top of solana, यहां पे इसका previous all time high was $1.15, and guess what, यह इसने reach करा था almost 4 months पहले, pit से उमीद है कि अपना एक नया all time high बनाएगा, for the very first time, pit यहां पे एक bull season देखेगा, और उसी वज़े से लोगों को यहां पे उमीद है कि pit यहां पे काफी अच्छी performance जो है, वो कर सकता है, token unlocks की जहां पे हम लोग बात करते हैं, definitely वो आपने यहां पे देखना होगा, और वो यहां पे आपको देखने को मिल जाएंगे, currently unlocked cryptos की बात करें, that is 43%, locked जो cryptos है, that is 56.67%, something for you to understand, जहां पे हम नए क्र cryptos की बात करते हैं, वहां पे tokenomics बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, यही पर हम लोग चलें to the next narrative, and this is the gaming narrative, gaming में, although बहुत सारे cryptos है, that we want to purchase, यहां पे the likes of immutable X आता है, यहां पे the likes of beam आता है, गाला आता है, यहां पे the likes of super आता है, यहां पे individual games भी आते हैं, यहां पे बहुत सारे ऐसे cryptos हैं, जिसमें आप लोग अपना complete portfolio बना सकते हैं, यहां पे CD5 fund भी आता है, in fact, एक launch pad for the gaming crypto, but अगर हमने यहां पे कोई एक crypto pick करना हुआ, that would be beam, beam का current price यहां पे है approximately 1 cent, 1% आप है in the last 24 hours, the best part is कि beam यहां पे एक नया project है, यह market में launch हुआ in 2023, वहां से इसने अ all time high बनाया, and market यहां पे fall करने लगी, तो beam भी यहां पे follow, build on top of Ethereum, यहां पे beam जो है, इसने अपना all time high बनाया था, that was 4 cents, currently down 58.17%, working on gaming platform, beam यहां पे काफी surprise कर सकता है, काफी investors को, tokenomics अगर हम देखते हैं, 79.23% already circulation में आच चुके, लोग यहां पे इसको compare करते हैं with Gala in the previous bull season, Gala yes definitely एक अच्छा crypto, अगर हम इन दोनों को compare कर रहे हैं, तो ज़्यादा कुछ difference यहां पे खास नहीं है according to the market cap, although Gala के अगर हम लोग बात करते हैं, खाली एक ही drawback में Gala में देखता और इसमें हमें कोई डाउट ने है, but as compared to Gala, I would want to go ahead with Gala for this bull season, यहां पे एक और token है, जिसमें हमने recently invest करना start करा, और इसके लाव है Jupiter, यहां पे यह बना है on top of Solana, यहां पे हम लोग ने इसको accumulate करा and जब से हमने accumulate करा, काफी अच्छा रहन यह दिखा रहा, not saying कि we are a lucky charm, but यहां पे definitely हम लोग इसको miss out नहीं करना चारे तो, अगर हम overall देखें from the starting, यहां पे इसका price जो है वो down है 38.86%, जो पिटर का previous all time high was $2.04, currently down 51.94%, काफी लोगों काफी बड़ा नम्मर यह दिखेगा definitely, but उसी के साथ साथ keep in mind, Solana की ETFs यहां पे apply हो चुके, जैसे ही Solana के ETFs के approval यहां प से हम लोग expect करते हैं, the price to reach somewhere around $500 to $750, but उसके ecosystem में जो growth नजर आएगी, that would be amazing, Solana के जो ecosystem में project है, उनसे हमें काफी अची उमीद है, and that is one reason हम लोग यहां पे Jupiter में invested, the last crypto जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे, that is Aerodrome Finance, Aerodrome Finance हाल फिलाल में drop हुआ था, and हम लोग ने बात करी थी कि हम और accumulate कर रहें, currently almost back to $1, last one month का अगर हम यहां पे चार्ट खोलते हैं, it is up 22.97%, almost 45 cents के आसपास हम लें यहां पे accumulate करना, दुबारा से start करा था Aerodrome Finance को, Aerodrome Finance जो है, वो बना है on top of base chain, do not neglect this crypto, अगर आप यहां पे थोड़ा सा risk लेना चाते हो, base token market में अभी तक launch नहीं हुआ बहुत सारे ऐसे tokens हैं, जिनका नाम base है, विल उन से दूर है, base token market में जब launch होगा, उसका अगर airdrop यहां पे मिलता है, तो definitely यहां पे Aerodrome की holders को थोड़ा बहुत benefit यहां पे हो सकता, Aerodrome के अगर हम यहां पे बात करें, previous all time high, that was $2.33, currently down 57.44%, जो इसने touch करा था almost 3 months पहने, 3 months मे market काफी ज़्यादा, plump it down हुई, and that is one reason यहां पे Aerodrome भी fall हुआ था, बट यहां पे जो recovery Aerodrome ने दिखाई है, that is amazing, यहां पे Aerodrome के अगर हम markets की बात करें, कौन कौन से exchanges में यह लिस्टेड है, यहां पे आप देख सकते हो coinbase exchange, यहां पे आप देख सकते हो bid get, यहां पे आप बट जहां पे हम लोग बात करते हैं base chain की, well वो narrative कही ना कही market में slowly and steadily play out हो रहा है, some crypto's जिसकी तरफ आप लोग देख सकते हो, few crypto's जो हमने half plan में purchase करें, and yes can be a shocker in the upcoming bull market, हम लोगों ने यह risk ज़रूर लिया है अपनी investment से, well crypto currency market में future किसी ने भी नहीं देखा, तो सोच समझ के अपनी research करके ही invest करिएगा, in any of the crypto's जिसके बारे में हम या कोई और बात करता है, because eventually आपका hard-earned money जो है वो crypto market में invest होने वाला है, I am not a financial advisor and I cannot advise you कि कौन सा crypto आप purchase करें, कौन सा आप neglect है, if you have been in the crypto currency market, I am sure, अभी तक आपको पता होगा and आप लोग analyze करके अपना portfolio decide already कार चुके ह अगर आप यहाँ पर कोई नए crypto's देख रहे है, do your research on these crypto's, यह ऐसे crypto's हैं, जिसमें हम लोगों ने भी हाल फिलाल में investment करनी start करी है, जहाँ पर हम बात करते है, scope की, yes scope यहाँ पर काफी अच्छा नजर आता, with that's it guys, आज का वीडियो करते हैं यह पर, and I hope आपको वीडियो like कर देना, share कर लेना, subscribe कर लेना, thank you so much for watching our channel, see you next time, okay bye bye